हेलो यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हो? मैं आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज का जो वीडियो है वो हमारा स्ट्रक्चर construction के working के ऊपर है। जो working हमारा हो चुका है, कितना तक हो चुका है और किस तरह से होता है ये काम और वो किस क्वालिटी से किया गया है, कितना बेहतरीन देखने में लग रहा है। अगर अच्छा मकान बनाने के लिए अच्छी तरह से काम करना होता है आपको और अच्छी तरह से करवाना होता है, तो उसमें क्या-क्या चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, कौन सी चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, कौन सी चीज़ को करके चलना पड़ता है, कौन सी चीज़ को नहीं करना चाहिए जिससे आपको नुकसान हो। आज मैं सारा बात बताऊँगा आपको construction साइट के बारे में कि आपको घर जब भी बनाए एक मकान तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। चलिए करते हैं बिना देर किए वीडियो स्टार्ट। नंबर एक, जब भी आप इस तरह की मकान बनाए, जैसे कि दिख रहा होगा आपको सामने बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और दो दो मंजिला ही है, मतलब दो फ्लोर ही है इसमें। और दो फ्लोर में देखिए इसमें कितना ज़्यादा इसमें विंडो वगैरह दरवाज़ा दिया गया है और विंडो कटआउट और सर्कल एरिया। और इसमें देखिए कटआउट में बहुत ज़्यादा ग्राउंड एरिया है, मतलब जो खुला एरिया है वो बहुत ही ज़्यादा है। और इसमें जो हमारा है ये बता दूं, ये फार्म हाउस का मेन बिल्डिंग है, मेन स्ट्रक्चर यही है जो हमारा सामने आपको दिख रहा होगा। और इस स्ट्रक्चर को बने हुए कितना समय हुआ है और बनाने में क्या-क्या दिक्कतों का और कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है कि जाकर तब जाकर ये मकान इस तरह बनकर खड़ा हुआ है। जब आप पैसे भी वेस्ट इन्वेस्ट करते हैं तो आप ये आज सोचते हैं कि हमारा मकान, हमारा घर जो है बढ़िया बने और अच्छा बने और ज़्यादा दिन चले, तो उनमें आपको पैसे जो आप खर्चे करते हैं, ज़रूर है कि पैसे खर्चे करने के साथ-साथ आपको वक्त भी खर्चे करना पड़ता है, समय भी देना पड़ता है आपकी साइट पे, तब जाके इस तरह का मकान बनकर तैयार होता है। और नंबर एक, आप जब भी कहा घर का बन काम करवाएं तो आप इस पर फोर्सल इंजीनियर ना रखें, मतलब स्पेंसर इंजीनियर रखें, स्पेंसर फोरमैन रखें, जिसको कि काम करवाने का तजुर्बा हो बढ़िया तरह से, अच्छी तरह से वो रखें, और जो आपके काम को मैनेज प्लस लेके चले, गलत ना करे और ना करवाए, और आपको काम भी मजबूत और बढ़िया और टिकाऊ बनवा के दे घर। क्योंकि इस तरह का घर बनाने समय आप बहुत ही ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करते हैं और बाद में कोई गलत हो जाता है, दिक्कत आ जाता है, तो आपका पैसा लगाना बेकार हो जाता है। इसलिए मैं आपको बता दूं, जब भी आप घर बनवाए तो इन सब चीज़ों में सबसे पहले जो आप बेस तैयार करते हैं, बेस में ही सबसे ज़्यादा इस तरह के स्ट्रक्चर में बेस में ही सबसे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। बेस यानी फुटिंग, जहाँ से हम स्टार्ट करते हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। उसके बाद अगर आप वहाँ बढ़िया और अच्छी तरह से ध्यान देकर बाहर निकाल लेते हैं तो ऊपर भी आपका परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट डायमेंशन के हिसाब से बनकर तैयार होकर ऊपर आता है। जैसे कि आपको सामने दिख रहा होगा, ये स्ट्रक्चर को बने हुए सिर्फ 200 दिन में ये बनकर तैयार हो गया है और ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा एरिया है। देखिए जैसे कि एक बार में कवर नहीं हो रहा है, वहाँ से लेकर और यहाँ तक ऐसे है, और यहाँ तक तो डबल फ्लोर आया है, यहाँ पे कटआउट दे के सर्कल एरिया बना दिया, यहाँ पे पार्किंग एरिया बनेगा, पार्क ऊपर जो हमारा स्टाइल डिज़ाइन के लिए बनता है। और यहाँ पे देखिए ब्लॉक का ब्रिक वर्क किया गया, क्योंकि इस बिल्डिंग में ए ए सी ब्लॉक का कहीं पर भी ब्रिक वर्क या चिनाई नहीं किया गया है, ओनली यहाँ छोड़कर इस जगह पे किया गया है। ये भी डबल हाई पूरे फ्लोर के लेवल में किया गया है इतना एरिया में। और यहाँ पे एक प्लांटर तैयार किया जा रहा है वहाँ ऊपर, और वहाँ पे बैठेंगे, मतलब लुक पार्क बनेगा जहाँ पे भी कि गेस्ट बैठ सकते हैं अपना दो चार शाम को टाइम, वो बन रहा है वहाँ पे। और इधर देखिए यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है, इसमें देखिए डिज़ाइन बहुत ज़्यादा दिया गया। और इसमें मैं बता दूँ अभी जीना नहीं बना है, जो हमारा स्टेप वाला जीना होता है वो बना नहीं है इसमें। इसमें अभी टेम्पोररी जीना है, एमएस का जीना ही चढ़ेगा इसमें, इसलिए अभी इसमें जीना नहीं है। जीना एमएस का है वो बाद में चढ़ेगा, उसका भी काम अभी चल रहा है। बाकी इसमें काम ओके हो चुका है और पीओपी वाले भी हमारे आ चुके हैं, एसी का काम हो चुका है, सिविल सर construction का काम सारा हो चुका है, प्लम्बर का काम हो चुका है, सिर्फ इसमें पीओपी पत्थर का काम और पेंटिंग का काम बाकी है। और देखिए मकान जो बना है इसमें मैं आपको धीमे से दिखाता हूँ। देखिए यहाँ से लेकर और इस तरह से यहाँ पर पूरे एरिया में इतना ही ज़्यादा ना भर भर के विंडो, दरवाज़ा, सर्कल एरिया दिया गया है। आपको लगेगा ये महल है, तो मैं बता दूँ ये महल नहीं, महल की ही तरह है पर महल नहीं है, मकान है। और हमारा फार्म हाउस के अंदर जो बनता है वो फार्म हाउस है। और इसका एरिया जो है ये जो मैं बता रहा हूँ, ये देखिए इसमें सर्कल कितना दिया गया है, सर्कल घुमा घुमा के दिया गया है, step by step, step by step. और इसमें देखिए यहाँ पर गोलाई वाला मतलब गोल कॉलम दिया गया है। वो सामने जो आपको दिख रहा होगा, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, वहाँ पे वो सामने वहाँ पर एक गोलाई वाला बाथरूम के लिए डिज़ाइन दिया गया है, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त अनुभव दिखने में लगेगा। और यहाँ से देखिए सामने से बहुत ही ज़्यादा यूनिक। और यहाँ पे अब मैं स्ट्रक्चर के बारे में तो आपको सारा बात बता दिया हूँ। जब भी आप घर बनाएँ तो उसमें पहले चिनाई न करवाए, पहले आप स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर खड़ा करवाएँ, कॉलम डाल के छत डलवाएँ, बाद में ब्रिक वर्क करवाएँ। उससे क्या होता है कि आप कुछ भी चेंजिंग कर सकते हैं कभी भी। अगर आप सिर्फ कॉलम डाल के छत डाल के चलते हैं तो आप बाद में चेंजिंग कर सकते हैं। और ओनली आप चुनाई करके फिर कॉलम डालते हैं तो उसमें चेंजिंग करने में बहुत ही दिक्कत होता है, आपका बिल्डिंग का लाइफ भी ख़राब हो सकता है। इसलिए मैं आपको ये चीज़ भी बता देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ, जब भी आप घर बनाएं तो पहले कॉलम स्ट्रक्चर खड़ा कर ले, फिर उसके बाद ब्रिक वार चिनाई करवाएं। उसमें आप बाद में चेंजिंग भी कर सकते हैं जैसे मर्जी वैसे। अगर आप पहले करवा के चिनाई फिर भी कॉलम डाल के चलते हैं तो कॉलम का तो लाइफ ख़राब होगा ही होगा, आपका चिनाई का घर का भी लाइफ ख़राब हो सकता है। इसलिए आप पहले कॉलम डलवाएँ, फिर छत डलवाएँ, फिर जाके आप चिनाई करवाए बाद में अपना डायमेंशन के हिसाब से। तो ये हमारा स्ट्रक्चर रहा और आपको इसने वो स्ट्रक्चर दिखा दिया हूँ। और इधर हमारा सर्वेंट रूम बना है और कह रहा हूँ ना बहुत ही बड़ा एरिया में बन रहा है, फार्म हाउस है। इधर सर्वेंट रूम है, ये भी तैयार है, ओके है पूरा, प्लस्तर भी ऐसी बिजली का काम हो गया, सिर्फ पत्थर और पेंटर का काम बाकी है। इधर गार्ड रूम बना हुआ है। और ये सामने जो दिख रहा होगा आपको ये सेविंग पूल है, ये सामने आपको सेविंग पूल है। और ये सेविंग पूल की वजह से इसका और भी ज़्यादा ऊपर से हम्बल लुक दिखता है, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त। और यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा होगा ये हमारा रोड है, ये रोड है। और यहाँ पे ये पार्किंग एरिया है, ये जो हम मैं जहाँ पे खड़ा हूँ ये हमारा पार्किंग एरिया है।
तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबा दें कि इस तरह की मोटिवेशन और थर्स वाला जिसमें कि आपको कुछ समझने को मिल रहा है, उस तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मैं जब भी आपको वीडियो अपलोड करूँ यूट्यूब पे आपको नोटिफिकेशन मिले, आप और आप देखकर इस तरह का मकान बनाने के तरीका के बारे में जान सकते हैं। कुछ ना कुछ थोड़ा ना थोड़ा अगर आपको इसमें कुछ भी थर्स मिला हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर मैंने कुछ मिस किया हो तो उसको कमेंट में ज़रूर बताएं कि मैंने ये मिस किया है, मैं उस पर भी वीडियो बना के आपको अगली बार दिखा दूंगा। मिलते हैं हम किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। सिविल।